दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि यह जो मैंने यह जो पहुदा है और इधर देखिए इधर जो है यह त्रोई का है और यह जो है लोगी का पहुदा है और जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि सारी यह सभी बेल वाली सब्जी है और यह सब जाल को चाहा हुआ है और कितना हरा बारा है और कितना फैला हुआ है इस ताकिक मैंने आप लोग को दिखाया था तो एक करेला का पॉदा था जो कि थोड़ा बहुत दिख रहा था और इस चारों कलब से कफ़र कर लिया है पूरा ग्रीम ग्रीम हो गया है और इसमें मैं टाइम तु टाइम खान और गाए किया है और देखाए और अप लोग को दिखा रहें George युख कर्णा और यहां इन पर आया हुआ है उसके बहुत वह बहुंत राएव यह कुने देखा रहा है और में तबदिल हुरा है महीं यह देखिए इस सब और क्छी औरԴ हिसलीए हो रहा है क्योंकि प्यांकि गुराइब और फटलाइजर और गनिक फटलाइजर इसका मेंटनेस सही से होता है इसलिए जो है यह फूल जो है वो फॉल में तब्दिल हो रहा है और बहुती हरा भरा है आप देख रहें कि इतना बड़ा जैसा कि मैंने आप लोको पहले जी बताया था अगले वीडियो में कि आगे जो ह pub है पूरा अब ही जाल से जाल अब उच्वात हो चुका है जैसा कि आप लोग देख रहें है और लोकी भी मुझारा आघीए संबल्फी का में तोल-सी इस दिना ओं मैंदिखा रहा हूं एक बड़ाया होगा हूए इसस दो निकर रहा और कशळला के देखिए सब फूल पंस और कितनी सारे हूँ जो है तूब्स हो रही है कि पडिल होना है दीरे माट निन धो वह सब करेला आया हुआ है जैसे उपर देखिए ऊपर भी दिखा रहा हूं आएसे करके कम से कम 15-20 जो है करेला अभी छोटे-छोटे सब निकला हुआ है और सब यह बड़ा-बड़ा हो जाएगा समय आते हैं सब बड़ा-बड़ा हो जाएगा जैसा कि मैं आप लोको दिखा रहा हू तो अब यह जाल बन गया जाल होने से इस तरफ में यह कभर करेगा इसके लिए के स्पेस मिल जाएगा इधर आने के लिए तो यह टोटली जो है एक जाल से कम्प्लीट इस पर खलेगा तो काफी मेरा बेल वाली सब्जी जो है हरा-बड़ा है जैसा कि आप लोकों मैं दिख हा रहा हूं कि कितना हरा-बड़ा है और बहुत बढ़िया से कभर किया हुआ है